हेलो दोस्तों, welcome by back to my YouTube channel btc_tet study। तो वीडियो को शुरू करने से पहले गाइस प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो please like share and comment कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो आज जैसे कि हमारी ये मनोविज्ञान की वीडियो है तो सबसे पहले हम देखते हैं कि बाल मनोविज्ञान, बाल, बाल मनोविज्ञान का अर्थ क्या है और बाल मनोविज्ञान किसको कहा जाता है। तो बाल मनोविज्ञान जैसे कि शब्द से ही पता चलता है कि बाल मनोविज्ञान किसको कहा जाता है। तो जो बालक होते हैं उनके व्यवहार का जब हम अध्ययन करते हैं तो वही हमारा बाल मनोविज्ञान होता है। इनके बालकों के व्यवहार के अध्ययन को हम बाल मनोविज्ञान कहते हैं। अब उसके बाद आगे आइए देखते हैं व्यक्तिक विभिन्नता। व्यक्तिक विभिन्नता से क्या तात्पर्य है, पहले इसका अर्थ जान लेते हैं कि व्यक्तिक विभिन्नता कहते किसको हैं। जब एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से अलग-अलग क्वालिटी रखता है तो वही हमारी क्या होती है, व्यक्तिक विभिन्नता होती है। जैसे कि एक व्यक्ति देखने में कुछ और होता है और उसके मानसिक अगर लेवल से देखा जाए तो कुछ और होता है, बुद्धि के आधार पर देखा जाए तो अलग होता है, भाषा के आधार पर भी अलग होता है। हर तरीके से एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से अलग होता है, डिफरेंट होता है, इसी को व्यक्तिक विभिन्नता कहा जाता है। अब उसके बाद देखिए जो फ्रांसिस गाल्टन है उनके अनुसार कोई भी दो व्यक्ति एक जैसे नहीं हो सकते। यानी कि फ्रांसिस गाल्टन का कहना था कि कोई भी दो व्यक्ति एक जैसे नहीं हो सकते, इनके हर व्यक्ति की अलग-अलग क्वालिटी होती है। फिर उसके बाद देखिए प्रत्येक शिक्षार्थी स्वयं में विशिष्ट होता है। इनके प्रत्येक जो बालक होता है, जो शिक्षार्थी होता है, वो अपने आप में विशिष्ट होता है, अलग होता है, सब अपनी अपनी अलग-अलग क्वालिटी रखते हैं। उसके बाद ये कुछ परिभाषाएं हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं, ऑलमोस्ट उसमें टेट एग्जाम्स में पूछी जाती है। अब देखिए व्यक्तिक विभिन्नता, स्किनर के अनुसार व्यक्तिक विभिन्नता से तात्पर्य है कि व्यक्तित्व के उन सभी पहलुओं से जिनका मापन मूल्यांकन किया जाता है। ये किसके अनुसार है गाइस, स्किनर, स्किनर के अनुसार। अब देखिए जेम्स ड्रेवर के अनुसार कोई भी व्यक्ति अपने समूह के शारीरिक तथा मानसिक गुणों के औसत से भिन्नता रखते हैं। इनके कोई भी व्यक्ति चाहे वह शारीरिक रूप से भिन्नता रखता है और मानसिक रूप, यानी कि शारीरिक रूप से अलग-अलग होते हैं, सभी व्यक्ति मानसिक रूप से अलग-अलग होते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा किसी का कद छोटा है तो किसी का बड़ा है, कोई मोटा है तो कोई पतला है, सेम वैसे ही मानसिक आधार पर कोई सामान्य बुद्धि रखता है, कोई बिल्कुल जो है ना मंद बुद्धि का होता है, कोई जो है ना होशियार होता है। तो सभी व्यक्ति शारीरिक और मानसिक रूप से अलग-अलग होते हैं। फिर उसके बाद आइए जानते हैं व्यक्तिक विभिन्नता प्रकार, यानी कि व्यक्तिक जो विभिन्नता है उसके प्रकार कौन-कौन से होते हैं।
तो सबसे पहले हम देखेंगे कि व्यक्तिक विभिन्नता के प्रकार। भाषा के आधार पर आपने देखा होगा कि एक व्यक्ति की भाषा कुछ और होती है, दूसरे व्यक्ति की भाषा कुछ और होती है। ये हमारे पारिवारिक अगर इस तरह से देखा जाए तो वहाँ पे भी किसी के परिवार में कुछ और भाषा बोली जाती है, किसी के परिवार में कुछ और भाषा बोली जाती है। एक शहर में दूसरी भाषा है तो दूसरे शहर में दूसरी भाषा बोली जाती है। तो अगर कहा जाए कि एक व्यक्ति भाषा के आधार पर भी एक दूसरे से अलग होता है, क्योंकि सबके अलग अलग अपनी अपनी भाषा होती है। फिर उसके बाद देखिए लिंग लिंग के आधार पर भी व्यक्ति एक दूसरे से भिन्न होता है। फिर उसके बाद बुद्धि बुद्धि आपने देखा होगा जैसे कि बुद्धि के आधार पर एक ही कक्षा में पढ़ने वाले जो छात्र होते हैं, कोई तो पढ़ने में होशियार होता है, कोई कम होता है, तो ऐसे करके कुछ मंद बुद्धि बालक होते हैं, कुछ की बुद्धि औसत होती है, ठीक है ना। तो इसीलिए बुद्धि के आधार पर भी व्यक्ति एक दूसरे से अलग होते हैं। फिर उसके बाद परिवार व समुदाय, आपने देखा होगा कि जो बच्चा होता है वह अपने परिवार को देखकर ही जो है ना उसी चीज़ को फॉलो करता है। तो वो किसी के परिवार का जो रहन सहन है वो कुछ और होता है, उसी तरह दूसरे परिवार का जो रहन सहन होता है वो कुछ और होता है। तो परिवार व समुदाय के अकॉर्डिंग भी जो बच्चे होते हैं अलग अलग होते हैं। उसके बाद जाति, आपने देखा होगा कि जाति के आधार पर भी व्यक्ति विभिन्नता पाई जाती है। ये नहीं है कि अगर एक कक्षा में पचास बच्चे हैं तो वो एक ही जाति के होंगे, ऐसा नहीं है ना। एक ही कक्षा में पढ़ने वाला हर बच्चा अलग अलग जाति का होता है, तो जाति के आधार पर भी व्यक्तिक विभिन्नता पाई जाती है। और आपने देखा होगा कि एक जाति का रहन सहन कुछ और होता है, फिर उसी तरह अगर हम दूसरी जाति के जो छात्र होते हैं अगर हम उनको देखें, उनका मूल्यांकन करें तो उनका रहन सहन, भाषा हो या फिर उनका रहना सहना, खान पान सब कुछ अलग होता है। ऐसे ही संवेग, संवेग से तात्पर्य है कि प्रत्येक व्यक्ति के संवेग अलग अलग होते हैं। कुछ व्यक्ति क्या होता है कि कुछ व्यक्ति जैसे होता है कि कोई सिचुएशन आ जाती है उसको बहुत ही मतलब जो है ना समझदारी से जो है ना मतलब हैंडल करते हैं, और कुछ क्या होता है कि एकदम ज़्यादा क्रोधित हो जाते हैं। कुछ जो व्यक्ति होते हैं एकदम से ज़्यादा क्रोधित हो जाते हैं, और कुछ क्या होते हैं कि बहुत ही ज़्यादा मतलब जो है ना क्या कहते हैं पेशेंस रखने वाले, धैर्य रखने वाले होते हैं। फिर उसके बाद धार्मिक, धर्म के आधार पर अगर देखा जाए तो प्रत्येक व्यक्ति अलग होता है। जैसे कि एक रिलीजन का जो मतलब ए टू जेड खान पीन से लेकर रहन सहन जो भी होता है सब अलग होता है। जैसे कि आपने देखा होगा जो हिंदू समाज में हमारे रहन सहन उनका अलग होता है, पूजा पाठ अलग होता है, खान पान अलग होता है। वहीं वैसे अगर दूसरी साइड देखा जाए तो जो मुस्लिम मतलब समाज है तो उसमें क्या होता है, उसमें पूजा पाठ का तरीका अलग होता है, खाने पीने के तौर तरीके अलग होते हैं। तो धार्मिक आधार पर भी विभिन्नता पाई जाती है। जैसे कि एक ही कक्षा में पढ़ने वाले जो मुस्लिम छात्र हैं वो नमाज़ पढ़ते हैं, उसी कक्षा में अगर हिंदू वर्ग के छात्र हैं तो वो क्या करते हैं, पूजा पाठ करते हैं।
तो ऐसी तरह शारीरिक विकास, अगर शारीरिक रूप से देखा जाए तो शारीरिक रूप से भी व्यक्ति एक दूसरे से विभिन्न होते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है। कुछ व्यक्ति लंबे होते हैं, कुछ जो है ना बौने होते हैं, तो कुछ मोटे होते हैं, कुछ पतले होते हैं। तो शारीरिक आधार पर भी एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से अलग होता है। उसके बाद अभिवृत्ति के आधार पर भी व्यक्ति एक दूसरे से डिफरेंट होता है। व्यक्तित्व के आधार पर भी, जैसे आपने देखा हो किसी की पर्सनैलिटी कुछ है, किसी की पर्सनैलिटी कुछ है, तो सबकी पर्सनैलिटी अलग-अलग होती है। तो ये हमारे हो गए कि व्यक्तित्व के प्रकार कौन-कौन से हैं, ये मैंने आपको बता दिया। आइए अब हम जानते हैं कि व्यक्तित्व विभिन्नता के कारण क्या होते हैं। यानी कि जो हमारी व्यक्तित्व विभिन्नता होती है उसके प्रकार तो हमने जान लिए कि प्रकार कौन-कौन से हैं, लेकिन अब हम देखते हैं कि जो व्यक्तित्व विभिन्नता है उसके कारण क्या है। तो सबसे पहले व्यक्तित्व विभिन्नता का कारण हमारे पास वंशानुक्रम। सबसे पहला कारण हमारे पास क्या है, वंशानुक्रम। प्रत्येक व्यक्ति वंशानुक्रम के कारण भी एक दूसरे से भिन्न होता है, क्योंकि आपने देखा होगा कि जो छात्र हो, मतलब जो व्यक्ति होता है वो अपने माता-पिता से, मतलब अपने पूर्वजों से कुछ मतलब वंशानुक्रम जो गुण होते हैं वो लेकर पैदा होता है। तो इसी आधार पर जो है ना मतलब वो एक दूसरे से भिन्न होते हैं। फिर उसके बाद वातावरण, वातावरण भी बिल्कुल मोस्ट इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आपने देखा होगा कि एक अच्छे वातावरण में रहने वाला जो व्यक्ति होगा उसका व्यवहार कुछ और होगा, लेकिन अगर एक तनावपूर्ण वातावरण में रहने वाले व्यक्ति को आप देखें तो उसका वातावरण कुछ और होगा, उसका व्यवहार। तो ये कारण क्या है, वैयक्तिक विभिन्नता के कारण है। हमारे पास वातावरण का भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। अगर एक छात्र को आप अच्छे माहौल में, अच्छे वातावरण में रखेंगे तो उसका व्यक्तित्व कुछ और होगा, और अगर एक व्यक्ति के परिवार में मानसिक रूप से वो परेशान रहता है, मतलब परिवार की जो स्थिति होती है वो सही नहीं होती, तो फिर उसका जो व्यवहार होता है वो कुछ और होता है। आयु एवं बुद्धि के कारण भी एक दूसरे से भिन्न होते हैं, क्योंकि एक छात्र की आयु कम है तो दूसरे की ज़्यादा है, तो वहाँ पे भी विभिन्नता पाई जाती है। बुद्धि किसी में कम है तो किसी में ज़्यादा है, तो ये भी कारण है एक व्यक्ति की विभिन्नता का। उसके बाद परिपक्वता, परिपक्वता से तात्पर्य आपने देखा होगा कि एक बच्चा हमारा दस साल का है और दूसरा व्यक्ति पंद्रह साल का है, तो जो दस साल का है उसकी परिपक्वता उतनी नहीं है जितनी कि पंद्रह साल के व्यक्ति की परिपक्वता है, तो वहाँ पर भी क्या होता है, वो भी व्यक्तिगत विभिन्नता का ही कारण होता है। उसके बाद लैंगिक विभिन्नताएं, अब ये हमारा प्रकार भी हो चुके हैं और व्यक्तिक विभिन्नता के कारण भी हो चुके हैं। तो दोस्तों आज हम ये जो वैयक्तिक विभिन्नता के कारण हैं, प्रकार हैं, विधियां, ये सारा टॉपिक हम कंप्लीट करेंगे और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये नहीं है कि आपने एमसीक्यूज क्वेश्चन कर लिए, चलो भाई हमारा टेट क्लियर है, ऐसा नहीं होता। आपको डीपली स्टडी करनी होती है। तो ये जो कारण है, ऐसा नहीं है कि इनमें से आपने एक याद कर लिया, दो याद कर लिया, वही टेट में पूछे जाएंगे। तो इसीलिए मैंने जो ऑलमोस्ट जितने भी प्रकार हैं, कारण हैं, वो सभी दिए हैं। तो आप डिटेल में अगर किसी चीज़ को पढ़ेंगे तो उससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन अगर हमारे सामने आता है तो हम उसको एकदम इजीली निकाल देते हैं, ठीक है।
तो उसके बाद आइए देखते हैं व्यक्तिक विभिन्नता जानने की विधियाँ कौन कौन सी होती है। यानी कि जैसे कि हमारे पास कोई छात्रों का समूह है, व्यक्तियों का समूह समूह है तो उसमें विभिन्नताएँ क्या है? तो उनके जानने ऑब्वियसली ज़ाहिर सी बात है कि उसके लिए हमें कोई विधियाँ अपनानी पड़ेंगी जिससे कि हमें पता चलेगा कि भाई इसका व्यक्तित्व ये है, इसकी बुद्धि इतनी है, ये शारीरिक रूप से कमज़ोर है, ये मानसिक रूप से कमज़ोर है, इसका वातावरण ऐसा है, इसका ऐसा है। तो वो कैसे पॉसिबल होगा? उसके लिए हमें कुछ विधियाँ अपनानी पड़ेंगी, उसी से हमें पता चल सकता है कि इन व्यक्तियों में क्या क्या विभिन्नता है एक दूसरे से अलग। तो सबसे पहला हमारे पास आता है बुद्धि परीक्षण। बुद्धि परीक्षण के द्वारा हम पता लगा सकते हैं कि किस व्यक्ति की कितनी बुद्धि है, किसकी औसत बुद्धि है, किसकी सामान्य बुद्धि है, ठीक है ना, इनके कौन मंद बुद्धि बालक है, कोई कौन औसत बुद्धि रखने वाला बालक है। तो इससे क्या होता है, बुद्धि का पता चलता है कि किस व्यक्ति में कितनी बुद्धि है, बुद्धि परीक्षण के द्वारा। उसके बाद उपलब्धि परीक्षण के द्वारा भी हम पता लगा सकते हैं व्यक्तिक विभिन्नता का कि किसके पास उपलब्धि से तात्पर्य है कि व्यक्ति ने कितना उपलब्ध किया है, यानी कि कितना सीखा है। फिर उसके बाद संवेग, संवेग से भी पता चल जाता है कि व्यक्ति विभिन्नता, जैसे कि एक दो व्यक्ति को अगर आप रख अपने सामने रखें, दो ग्रुप बनाएं, तो उसमें से एक व्यक्ति अगर क्रोधित होता है और दूसरा व्यक्ति, जैसे कोई सिचुएशन आती है उसमें क्या होता है कि एक व्यक्ति क्रोधित होता है और उसी सिचुएशन में दूसरा जो व्यक्ति होता है उसको बहुत ही धैर्य से मतलब सिचुएशन को समझता है, तो इससे भी व्यक्ति की विभिन्नता का पता चलता है। उसके बाद है अभिक्षमता। अभिक्षमता भी व्यक्तिक विभिन्नता को जानने का प्रमुख जो है ना विधि है। उसके बाद अभिरुचि, व्यक्तित्व, तो ये सभी क्या हैं, व्यक्तित्व विभिन्नता को जानने की विधियां हैं। अब उसके बाद देखते हैं शिक्षा के क्षेत्र में व्यक्तिक विभिन्नता। इनकी जो शिक्षा का क्षेत्र है उसमें व्यक्तिक विभिन्नता कहाँ-कहाँ पाई जाती है, कहाँ-कहाँ देखने को मिलती है। सबसे पहले हमारा आता है शिक्षा का स्वरूप, इनकी शिक्षा का स्वरूप कैसा है। उसके बाद आता है पाठ्यक्रम का निर्धारण।